बायू, जल, आकाश और जमीन तो ये किस तरीके से एक वेडिंग कपल के लिए इंपोर्टन है और उनकी हैं मैंने लाइफ के लिए ये पंच्चत्वा किस तरीके से उन्हें काम आते हैं ये ठीम पर हमारी आज की गरूण मैं इस ब्रह्मांड का रचैता, अद्वैत, अचल, नियंदा, परमात्मा मेरे द्वारा रचित, इस स्रिष्टी के पंच महभूत, यानि अगनी, जल, वायू, पृत्वी और आकाश जल, विवाहित जोडों के लिए जल प्रतीक है समवेदनाओं का, भावनाओं का, जोडों के बीच निर्मल प्यार का, इस वायू विवाहित जोडों के लिए वायू प्रतीक है विश्वास का, प्रतीक है एक दूसरों के संग विताय जाने वाले मीठे वक्त का, शमा का तीसरा तत्व यानि आकाश, विवाहित जोडों के लिए आकाश प्रतीक है खुश्णमा सपनों का, एक दूसरे के भविश्य हेतू किये जाने वाले कर्मों का यानी धर्ती, धर्ती प्रतीक है मिट्टी का, रीती रिवाजों से चुड़े रहने का, और संस्कृती से डटे रहकर सांसारिक जीवन को प्रफुलित बनाने का अगनी, अगनी तत्व विवाहित जोडों के बीच होने वाले मीठी नोगजोग का प्रदीत है, जो दैनिक दिंचरिया हेतू आवश्यक है आईए, हम भी पंच तत्वों के अधीन होकर इन्हें सदा सर्वदा, खुश रहने के आशिरवात दें सर्वास से तारों वाली शगनादी शब आई है, बन्नों से बनने के मिलने की जोरत लाई है, शगनाई दूपों जी सब के आंखे बर आई है, सर्वास से तारों वाली शगनादी शब आई है, बन्नों से बनने के मिलने की जोरत लाई है, शिर्णाई यूगों जी सब के आँखे बर आई है, उम्हास से तुप है!